नमस्कार टेली डियो जारकंड में स्वागत है आपका मैं हूं इम्तियाज अंसारी प्रसुत है समाचार पलामू से हमारे संबादाता आलोक पाठक की रिपोर्ट आज सिख्षक दिवस के मौके पर डाक्टर सर्व पली राधा कृष्णन के जैनम दिवस के रूप में सिख्षक होने के नाते एमंग प्रथम राष्टपती तथा दिलतीये राष्टपती के चेरनो में आज का दिन हम सभी बिवसाइक पर सिख्षक को द्वारा समर पित है जारकंड में भारत सरकार के मानो संसाधन विकास मंतराले के द्वारा राश्टिये सिक्षा नीती 1986 के अंतरगत जारकंड राज्ये के राजकिये उच्चे माधिमिक विद्यालों के विद्यार्थियों के कौसल विकास की छमता को विक्सित करने के उधिस से ब्योसाइक सिक्ष योजना को नई सिक्षा नीती के तहट अनिवार सिक्षा के रूप में सुब आरम किया गया इस पर योजना में राज सरकार द्वारा प्रस्तावित विद्यालों तथा ब्यवसाइक विश्यों का अंतिम रूप से चेयन भार सरकार द्वारा किया गया इस पर योजना से जारकंड के सभी जीले के चातर चात्राओं का कौसल और कुसल भविस्य के लिए अपने पैरों पर खड़ा होने के लिए जारकंड में थर्ट पार्डी कमपनी के द्वारा ब्यवसाइक पर सिक्षकों का चेयन सत्र 2015 से लेकर 2020 तक का सत्र को ट्रायल वर्जन के रूप में चलाया गया था नई सिक्षा नीती के अधार पर 2021 में ब्यवसाइक सिक्षा को उत्कृष्ट एवंग महत्वपुन सिक्षा के रूप में बताया जा रहा है क्योंकि इससे जारकन के सभी जीलों में बच्चे एवंग बच्चियों कौसल और कुसल बन रहे हैं साथी रोजगार एवंग उद्योग आदी का निर्मान कर रहे हैं ब्यवसाइक सिक्षा के छेतर में कारजरत ब्यवसाइक पर सिक्षकों ने सुरुआत से लेकर अभी तक ब्यवसाइक सिक्षा में बच्चों को उत्कृष्ट बनाने के लिए बिद्याले की कछा से लेकर लॉकडाउन की इस्थिती को देखते हुए आउनलाइन क्लासेस मुहला कलास के माध्यम से बच्चों की तरह तरह के प्रजेक्ट बर्मा कर बच्चों को इंडस्टीज विजिट करवा कर अन्य बहुत सारी तरकीब अपना कर व्योसाइक सिक्षा की निव को आगे बढ़ाने में व्योसाइक सिक्षकों ने छात्र छात्राओं को Employment के रूप में सरकार की पहल को सार्थक किया है इन सभी के बीच जारकंड में व्योसाइक परसिक्षकों की भविश सुनिश्चित नहीं होने के कारण प्राइवेट कमपनियों के अंदर काम करने के कारण अन्य सिक्षकों की अपेक्षा ब्योसाइक परसिक्षकों को विद्याले में हिंद रिष्टी से देखा जाता है जबकि जारकंड में काजरत ब्योसाइक परसिक्षक B-Touch एमंग M-Touch की योगता रखते हैं एमंग हम सभी ब्योसाई पर सिक्षक ब्योसाई बिसयों के अलावा अन्य बिसय को भी बच्चों के पठन पाठन में काफी साहता पहुँचाते हैं